Hi friends, I am scientist Gaurav Chaudhary and today we are discussing on the topic of mass and weight. We will explain about the difference between mass and weight. अब आप समझें सरल ही तरीके से और सरल भाषा में आपको समझाऊँगा कि ये जो मास होता है, मास मीन्स क्या होता है, द्रव्यमान। मास मीन्स होता है द्रव्यमान और जो वेट होता है, वेट मीन्स होता है वजन। अब मैं समझाऊँगा कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। बेसिकली हम लोग जो देखते हैं कि जब बुकों में पढ़ते हैं जब तो हमें समझ में आ जाता है कि मास क्या है, वेट क्या है, हम फॉर्मूला याद कर लेते हैं उसका। लेकिन जब जैसे ही हम पढ़ाई छोड़ देते हैं, नॉर्मल हो जाते हैं, तो हमको सेम ही लगने लगता है, यार मास भी वही है, वेट भी वही है। लेकिन अगर इसको मैं समझाऊँ आपको तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। जो मास है वो होता है द्रव्यमान। ये मास ऐसी क्वांटिटी है, अगर आप कहीं भी हों, पूरे ब्रह्मांड में आप कहीं भी हों, चाहे आप पृथ्वी पे हों, आप चंद्रमा पे चले जाइए, सूर्य पे चले जाइए, शुक्र पे चले जाइए, शनि पे चले जाइए, मीन्स जितने भी प्लेनेट्स हैं सभी पे, या जितने भी उप प्लेनेट हैं, उपग्रह हैं या स्पेस है, आप कहीं भी चले जाइए, आपका मास जो है वो हमेशा सेम रहेगा। अब जो आप मेज़र करते हैं, जो बीम बैलेंस कांटा होता है, मीन्स जो धर्म कांटा होता है या छोटा मोटे जो भी कांटे हैं या जो भी ये बैलेंस करने के लिए वेट मास को मेजर किया जाता है, आप क्या बोलते हैं बेसिकली कि तेरा वेट कितना है भाई, वेट बता। वो सामने वाला बताता है कि मेरा वेट कितना है, फिफ्टी के जी है, एट्टी के जी है, हंड्रेड के जी है। वो जो बताता है ना, वो बहुत गलत बताता है, वो फिजिक्स की लैंग्वेज में गलत है। आपका वो वेट नहीं होता भाई, वो आपका मास होता है। मास की यूनिट क्या होती है, आपने पढ़ा होगा किताबों में, मास की इकाई होती है किलोग्राम। तो आप जो मेज़र करते हो किलोग्राम में ही तो मेज़र करते हो, केजी में। मीन्स सपोज दैट किसी व्यक्ति का जो मास है वो फिफ्टी केजी है, तो क्या हुआ, वो उसका मास हुआ, ना कि वेट। वेट की जो यूनिट है वो हमेशा न्यूटन होती है, न्यूटन। वेट जो है हमेशा फोर्स से रिलेटेड होता है, मीन्स जो फोर्स होती है, वेट हमेशा फोर्स से रिलेटेड होता है, फोर्स से। अब इस, इस तरीके के जो कांटे होते हैं, जो भी है, ये आप किसी, आपकी लैंग्वेज में इसको जो भी कहते हो, इसमें जो मेजर किया जाता है वो हमेशा मास किया जाता है। मास मीन्स द्रव्यमान। और सपोज दैट मेरा जो द्रव्यमान है वो सिक्सटी टू के जी है, सिक्सटी टू के जी, तो मैं अगर इसमें बैठूँ तो इसमें सिक्सटी टू के जी वो रखा जाएगा, वेट रखा जाएगा, तभी तो मेरा मेजर होगा कि मैं सिक्सटी टू के जी का हूँ। या कंप्यूटर वाले बीम बैलेंस पे या कैलकुलेटर जो कांटा होता है उस पे मैं मेज़र करूँ, तभी तो पता चलेगा कि मैं जितने जितना मेरा मास है वो तभी तो पता चलेगा। अब हमारी जो लैंग्वेज में वेट आ रखा है यार, वेट, इसको हमें समझना होगा। अब हम नॉर्मली में खुद मैं ही हूँ या कोई भी हो, हम बेसिकली वेट की ही बात करते हैं, जबकि वो हमारा वेट नहीं होता। अब मैं आगे आपको समझाऊं, जैसे बॉक्स है, ये वुड का वुडन बॉक्स है, यानी लकड़ी का टुकड़ा है, और इसका वेट है ट्वेंटी के जी, मीन्स ये बीस किलो का है, बीस किलो का है, के जी मीन्स किलोग्राम, बीस किलो का है। तो ये बीस किलो इसका क्या हुआ, ये बीस किलो हुआ इसका मास। मास मीन्स द्रव्यमान। अब द्रव्यमान क्या होता है? The quantity, the quantity that possessed substances, यानी कि मटेरियल को एकत्रित करके रखे अगर कोई बॉडी, बॉडी क्या होती है? कोई संरचना, जैसे हमारा शरीर है, ये लकड़ी का टुकड़ा है, कोई भी एक बॉक्स टाइप का या कोई भी प्रकार में एक संरचना हो तो उसको बॉडी का नाम दे दिया जाता है, बॉडी। बॉडी, ठीक है। अब बॉडी का मतलब यही नहीं कि हमारा सिर्फ शरीर है, बॉडी किसी भी चीज़ की बॉडी हो सकती है, गाड़ी की बॉडी हो, बाइक की बॉडी हो, लकड़ी का टुकड़ा हो उसकी भी तो बॉडी है, कोई भी चीज़ है बनी हुई उसकी सॉलिड बॉडी की बॉडी है, कोई भी है बॉडी तो है। अब किसी भी बॉडी के पास जितना सब्सटेंस कलेक्शन होगा वो उसका मास कहलाता है, यानी द्रव्यमान। जैसे हमारा कलेक्शन होता है, हमारा वेट जो बोल देते हैं वो वेट ना हो के मास होता है हमारा। अब मैं आपको बताऊंगा कि जैसे मैंने कुछ कैलकुलेशन किया था, अब अब हम इन इन ग्रहों पे जाते हैं। जैसे मर्क्यूरी है, मर्क्यूरी की जो ग्रेविटी है वो है तीन पॉइंट सात मीटर पर सेकंड स्क्वायर। वैसे ही सभी ग्रहों की ग्रेविटी अलग-अलग होती है। अब मैं आपको समझाऊंगा कि ग्रेविटी क्या होती है, उसके बाद मैं समझाऊंगा कि हमारा जो वेट है वे वह कैसे निर्धारित होता है। अब ग्रेविटी, जैसे ये आप मैग्नेट देख रहे हैं, यानी ये क्या चुम्बक, हिंदी भाषा में चुम्बक और इंग्लिश में मैग्नेट। अब मैग्नेट को छोटे-छोटे कणों के पास, यानी आयरन यानी लोहे के छोटे-छोटे कण हैं, ये बहुत पतली पतली फिलिंग्स हैं, इनके पास किसी मैग्नेट को लाया जाए तो वो क्या करती है, उनको अपनी तरफ खींच लेती है, यानी अट्रैक्ट करती है। आपने देखा होगा घरों में, आप बचपन से ही इस एग्जाम्पल को करते हुए आए होंगे खेल के लिए, कि मैग्नेट लोहे के कणों को या लोहे की पत्तियों को या लोहे के जो भी हैं, लोहे का जो भी सामान है उसको अपनी तरफ खींचती है, उससे चिपक जाती है, मैग्नेट चिपक जाती है, ठीक है ना, उससे। अब वैसे ही जो हमारी अर्थ है ना, ये जो आप संरचना देख रहे देखते हैं, ये गोल गोल जो अर्थ की संरचना होती है वो भी तो एक मैग्नेट ही है, यानी जो अर्थ है वो भी तो एक नेचुरल मैग्नेट है, यानी बहुत बड़ी वाली एक नेचुरल ह्यूज मैग्नेट है, जो कि किसी इंसान को, अगर कोई इंसान यहाँ खड़ा हो रहा है, मीन्स कोई व्यक्ति, आप चल पा रहे हो रोड पे, तो उस मैग्नेट के खिंचाव के कारण ही तो चल पा रहे हैं। ये जो एग्जाम्पल है यही एग्जाम्पल उस पर अप्लाइड होता है। मीन्स अगर पृथ्वी के अंदर गुरुत्वाकर्षण बल यानी ग्रेविटी, ग्रेविटी को हिंदी में क्या बोलते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल, वह ना होता तो आप कभी पृथ्वी पे चल नहीं पाते, आप उड़ते रहते हमेशा हवा में। जैसे स्पेस में जाके आपने सुनीता विलियम्स को देखा होगा, वो हमेशा स्पेस सेंटर का जो स्टेशन है आईएसएस, उसमें हमेशा उड़ती रहती हैं। उनके, उनकी जो टांग है वो थोड़ा टेढ़ी हो जाती है। मैं अभी इस वीडियो में आपको दिखाऊँगा कि किस तरीके से वो उड़ती हैं। अब आप देख रहे होंगे कि ये जो एस्ट्रोनॉट, जो अंतरिक्ष या, अंतरिक्ष यात्री होते हैं, वो स्पेस में इस तरीका से कैसे उड़ पाते हैं, मीन्स स्पेस में उड़ पाते हैं। रीजन क्या होता है कि ये स्पेस में उड़ लेते हैं? रीजन ये होता है कि वहाँ ग्रेविटी की जो पहुँच है ना, जो ग्रेविटी यानी चुम्बक की जो पृथ्वी है, पृथ्वी के अंदर क्या है चुम्बक, चुम्बक को ही तो ग्रेविटी बोला गया। ग्रेविटी को अगर मैं अपनी लैंग्वेज में बोलूँ, देसी भाषा में बोलूँ, तो एक तरीके से चुम्बक ही तो है जो हम इंसानों को अपनी तरफ खींचे रखती है। वैसे ही स्पेस में जब चले जाते हैं ना, पृथ्वी से करीब 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर, जैसे हम बैठे हैं, अगर हम 400 किलोमीटर ऊंचाई पर चले जाएँ तो वहाँ चुंबकीय क्षेत्र कम हो जाता है पृथ्वी का और इंसान फ्रीली उड़ना स्टार्ट कर देता है। इसीलिए बोलते हैं वहाँ ग्रेविटी जीरो हो जाती है, जीरो ग्रेविटी में रहते हैं वैज्ञानिक, जो वैज्ञानिक जाते हैं ना हमारे, इसलिए वो उड़ पाते हैं। कभी आपने वीडियो में देखा होगा जो नासा की साइंटिस्ट हैं भारतीय मूल की सुनीता विलियम्स, उनके हेयर्स स्ट्रेट रहते हैं, जो बाल हैं उनके वो लंबे लंबे रहते हैं, यानी उड़ उड़ते रहते हैं और उनकी जो लेग्स हैं वो कभी टिकती नहीं है। अब मैं इस वीडियो में तो इसलिए नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि कॉपीराइट का खतरा रहता है, कॉपीराइट लग जाता है। अगली वीडियो में मैं दिखाऊँगा आपको। अब करते हैं, अब देखते हैं कि किस ग्रह पर कितना चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र कैसे होता है। प्रत्येक ग्रह पर चुंबकीय क्षेत्र अलग-अलग होता है। मैंने अभी बताया था आपको थोड़ी देर पहले कि जो मास होता है किसी बॉडी का वो तो हर जगह सेम रहता है, जबकि जो किसी बॉडी का वेट है ना वो हमेशा डिफरेंट होता रहता है। कहीं 400 किलो है तो कहीं 1000 किलो हो जाएगा, कहीं 10000 किलो हो जाएगा। अगर मरकरी है तो ग्रेविटी होती है 3.7 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मास पे 3.7 इक्कीस ऐसे, यूरेनियस पे 8.87, ऐसे अलग-अलग ग्रहों पे अलग-अलग ग्रेविटी होती है, डिफरेंट ग्रेविटी रहती है। अगर मैं सन की बात करूँ तो सन पे सबसे ज़्यादा ग्रेविटी की वैल्यू है, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र सबसे ज़्यादा किस पे है? हमारे सन पे, यानी 274 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। जबकि मून पे बात करें तो मून पे केवल एक पॉइंट बासठ मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब आपको कुछ समझ नहीं आ रहा होगा यार ये ग्रेविटी की वैल्यूज़ जो दिखा रहे हैं ये इनका मीनिंग क्या है, इनका मीनिंग भी आपको समझ में आ जाएगा। आपने फिजिक्स में एक फार्मूला पढ़ा होगा W equals to M G. M G ये फार्मूला तो सभी ने देखा होगा अगर फिजिक्स पढ़ा होगा, ना भी पढ़ा हो तो कोई दिक्कत नहीं है। डब्लू मिस होता है वेट, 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 और एम मिस क्या होता है? मास। मास मैंने अभी आपको बताया था कि आपका जो, आप जो बोलते हो ना कि मैं यार इतने किलो का हो गया, मैं 50 किलो का हो गया, 100 किलो का हो गया, वो आपका मास है, मास है, तो वही मास एम से दर्शाया जाता है। ग्रेविटी क्या होगी?
ग्रह की जितनी ग्रेविटी होगी, मीन्स ग्रह क्या, जैसे सन है, सन है, मून है, यूरेनियस है, जो भी ये अलग अलग ग्रह हैं, इनकी अपनी अपनी ग्रेविटी है ना। जैसे हमारी पृथ्वी की ग्रेविटी 9.8 लिखते हैं हम जब पढ़ते हैं 9.8, तो हर एक ग्रह की अपनी अपनी ग्रेविटी होती है। तो अगर अपने मास को, जो आपका मास है उसको ग्रेविटी से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो निकल के क्या आ जाता है आपका वेट। अब मैं इसको निकाल के भी दिखाऊंगा आपको कि ये निकालते कैसे हैं, मास वेट को निकालते कैसे हैं। मैंने ऑलरेडी निकाल के रख रखा है आपके लिए, अभी एक मिनट दिखाता हूँ। देखिए, अब मैंने सबसे पहले जो एक, एक लड़का लिया जिसका वेट था कितना, 50 किलो, यानी किसी लड़के का वजन 50 किलो था। सपोज that किसी का भी मान लीजिए जिसका जो वे वो है मास, मास सॉरी मास मैंने वेट बोल दिया था, मास है उस लड़के का 50 किलो, 50 किलो। अगर उसको अर्थ पे निकाला जाए, अर्थ मीन्स पृथ्वी, यानी पृथ्वी पे निकाला जाए तो पृथ्वी की जो ग्रेविटी होती है वो होती है 9.8। तो अगर 50 किलो को 9.8 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो उसका जो वेट है वो निकल के आ जाएगा 490 न्यूटन। अब न्यूटन क्यों लगा इसके पीछे? अब न्यूटन ही तो समझने वाली बात है। जो ग्रेविटी होती है वो क्या होती है, एक खींच होती है ना, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ फोर्स लगाया जाता है अपनी तरफ। कहने का मतलब, जैसे आपने यहाँ देखा था कि ये जो चुम्बक है इन क्रिस्टल्स को अपनी तरफ खींच ले रही है, तो फोर्स ही तो लग रहा है ना, बल लग रहा है तभी तो खिंच रहा है, बिना फोर्स के तो कुछ कार्य होता ही नहीं है। बल लग रहा है तो खिंच रहा है, इसीलिए इसके पीछे न्यूटन आता है, क्योंकि बल लग रहा है, फोर्स लग रहा है, ठीक है। वैसे ही अगर मून पे जाए वो लड़का 50 किलो वाला तो उसका वजन हो जाता है 81 न्यूटन, यानी 50 गुणा एक पॉइंट बासठ, यानी एक पॉइंट बासठ क्या है यहाँ, एक पॉइंट बासठ जो है वो मून की ग्रेविटी है, यानी एक पॉइंट बासठ मैंने पीछे दिखाया था, जो ग्रेविटी है वो सभी ग्रहों की अलग-अलग होती है। इसीलिए बोलते हैं कि बॉडी का जो मास होता है, द्रव्यमान, वो हमेशा समान रहता है, यानी कांस्टेंट रहता है, और वेट हमेशा बदलता रहता है, ठीक है। अब वेट जो है क्या होता है, वेट वही तो है किसी बॉडी पर कितना फोर्स के द्वारा बल लग रहा है, अपनी तरफ कितना खींच रहा है कोई ग्रह, ठीक है। सन पे कितना हो जाता है 50 किलो वाले लड़के का, 13,700 न्यूटन। आप तो डर गए होंगे यार, 13,700 50 किलो वाले का, भाई ये 13,700 उसके शरीर में कुछ फील नहीं होगा, उसकी बॉडी में कुछ फील नहीं होगा, लेकिन उसको खींचेगा सन अपनी तरफ। कहने का मतलब जैसे पृथ्वी पे आप पैदल चल पाते हैं, वॉक कर पाते हैं, सन के ऊपर आप वॉक नहीं कर सकते, वो इतनी फोर्स लगा देगा आपकी ऊपर कि आपको खींच लेगा, चिपका लेगा बुरी तरीके से।
खुद से चिपका लेगा सन, आप पहुँच गए तो वहाँ। वैसे ही मर्क्यूरी पे कितना होता है ग्रेविटी? मर्क्यूरी पे तीन पॉइंट सात होता है, तो जो पचास किलो वाला लड़का है वहाँ एक सौ पचासी न्यूटन का हो जाता है। वैसे ही नेपच्यून पे हो जाता है वो पाँच सौ सत्तावन न्यूटन का, और मार्स पे हो जाता है वो एक सौ पचासी न्यूटन का। मीन्स कहने का मतलब आपके ऊपर जो तनाव है, यानी बल का जो तनाव है, खींच है, वो बढ़ जाता है। अब मैं आपको बताऊं कि फोर्स कैसे लगता है। ये है आपकी, मैंने ऐसे ही बना दिया है रफली, ये है आपकी अर्थ यानी पृथ्वी है, और आप ये खड़े हुए हैं, इस तरीके से आप खड़े हुए हैं, आप कोई लड़के हैं, ठीक है। अब आपको जो चल पा रहे हैं, आपको खींच के रख रहा है, तो कुछ ना कुछ फोर्स तो लग रहा है ना पृथ्वी के कारण। वही क्या, क्या कहलाता है, 9.8 ग्रेविटी, यानी इतना बल लगा रही है पृथ्वी। पृथ्वी आपके मास पे फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। जो आपकी बॉडी का मास है ना, मास पे एक्सेलरेशन लगा रही है बॉडी, वही तो है 9.8। वैसे ही अलग-अलग ग्रहों पर अलग-अलग लगता है। अगर मैं जाऊं मून पे, ये मून है, मून चंदा मामा, मून पे लगेगा एक पॉइंट बासठ, यानी एक पॉइंट बासठ, यानी मून पे आप आसानी से पैदल चल नहीं पाएंगे क्योंकि यहाँ कम है। पृथ्वी पे कितना, nine point eight, nine point eight. जो पृथ्वी वाला इंसान है अगर मून पे भेज दिया जाए तो वो आसानी से पैदल नहीं चल पाता। वैसे ही अपोलो मिशन गया था नासा वालों का, देखा होगा आपने वीडियो में, देखना एक बार यूट्यूब पे जाके अपोलो मिशन के नाम से। वहाँ जो अंतरिक्ष यात्री थे वो आसानी से पैदल नहीं चल पा रहे थे, उन पे चला नहीं जा रहा था, वो थोड़ा ऐसे ही झूम रहे थे। इसीलिए झूम रहे थे क्योंकि वहाँ ग्रेविटी की वैल्यू कम थी, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि स्पेस में, जब स्पेस में चले जाते हैं ना, स्पेस में यानी पृथ्वी से बाहर चले जाते हैं, पृथ्वी से बाहर ये स्पेस, ये सब, जब पृथ्वी है, अब पृथ्वी से चारों ओर चले जाइए स्पेस है, जब स्पेस में चले जाते हैं तो ग्रेविटी कितनी हो जाती है, जीरो, यानी ग्रेविटी की वैल्यू हो जाती है जीरो, और आप वहाँ आसानी से तैर पाते हैं, यानी स्विमिंग कर पाते हैं इस स्पेस में, बिना पानी के ही स्विमिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, यानी तैरना स्टार्ट करते हैं हवा में। अब जो ग्रेविटी होती है वहाँ जीरो होती है, इसलिए तैरना स्टार्ट कर देते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा मास और वेट में डिफरेंस। अब एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मेरा, मैं खुद का निकाल के दिखाता हूँ, मेरा वेट है, मेरा जो मास है, जो, जो मेरा मास है वो कितना है, sixty two K G, sixty two K G. अगर मैं किस पे जाऊँ, मैं किस पे जाऊँ, मैं जो है एक, एक ग्रेविटी में जाऊँ, वन ग्रेविटी की वैल्यू में चला जाऊँ, तो मेरा जो वेट है वो कितना हो जाएगा, सिक्सटी टू न्यूटन। अगर मैं दो में जाऊँगा, ग्रेविटी की वैल्यू दो होगी कहीं, वहाँ चला जाऊँगा मैं, तो जो मेरा जो मास तो इतना था, जो मेरा वेट है तो सिक्सटी टू टू जा two two four two six twelve, यानी एक सौ चौबीस न्यूटन। अब ये निकलता किससे, वो फार्मूला है, Weight equals to mass into gravity, यानी ग्रेविटी पता होना चाहिए आपको ग्रह की और अपना मास पता होना चाहिए, वेट निकल के आ जाएगा। आज का लेक्चर यहीं समाप्त होता है। Thank you for so much watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी ही मज़ेदार वीडियो मैं लाता रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो में शायद लेकर आऊँगा कि ग्रेविटी से डिफरेंट कैसे मास बदलते हैं और एरोप्लेन कैसे उड़ पाता है। Thank you so much for watching this video.